बिसमिल्ला रह्मान रहें कैसे हैं भाई आप लोग रटना नहीं समझना है English Language Advanced One Sentences with Verbalic Category कर रहे हैं Lecture 30 पे आच चुके हैं और आखरी Subtense सारे Tenses Present, Past, Future Future का आखरी Subtense करने जा रहे हैं Future Perfect Continuous Tense ठीक है भाई अलके बच्चों के लिए नहीं है मैंती बच्चों के लिए चैलेंजिंग बच्चों के लिए जिद्धी बच्चों के लिए ठीक है यकीनल आप लोगोंने पहले जो है कौन सा वाला Present Perfect Continuous भी कर लिया होगा Past Perfect Continuous भी कर लिया होगा तो Future Perfect Continuous आपके लिए समझना बहुत ही ज्यादा असान है जो अभी अभी आए हैं पहली दफा देख रहे हैं उनके लिए तो कोई फायदा नहीं है वो वीडियो बंदी करने तो बहतर है पिछली वीडियो उस पे जाएं शुरू से चलें लेक्चर थर्टी पे थर्टी पे हैं अभी हम तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा ठीक है आइडेंटिफिकेशन पहचान इसकी क्या है प्रोसीजर हमारा वो ही है उर्दू से इंग्लिश की तरफ हमने जाना है अपनी उर्दू जबान से इंग्लिश की तरफ हमारी जबान के कौन से जुमले है कैसे पहचानेंगे उनको रहा होगा रही होगी वगेरा एक तो ये पहचान है दूसरी पहचान इसमें वक्त टाइम दिया होगा वो ही सब कुछ वो ही है Present, Perfect, Continuous Past, Perfect, Continuous सब कुछ वो ही है फर्क सिर्फ जो है identification का है और formula का है formula देखें इसका formula हमारे पास क्या है subject आएगा पिलस helping verb में आएगा will have been helping verb हो गया नंबर टूपे plus main verb की वोन से form आएगी fourth form आएगी पिलस अब्जेक्ट आ जाएगा पिलस सिंस आएगा या फॉर आएगा क्या आएगा सिंस आएगा या फॉर आएगा ये फॉर मुला हो चुका है एक्जेंप्ल ने एहमद पंदरा मिनट से क्रिकिट खेल रहा होगा ठीक है एहमद पंदरा मिनट से क्रिकेट खेल रहा होगा एहमद ले ले helping verb क्या है subject आगे helping verb will have been एहमद will have been कि राएगा main verb की fourth form main verb क्या है खेलना तो इसकी fourth form हो जाएगी playing ठीक है क्या खेल रहा है cricket खेल रहा है यह object भी आगे अब आएगा since आएगा या four तो यहाँ पर क्या आएगा four आएगा क्यूं आएगा पता है आप लोग जो यहाँ तक पहुंचे हैं उन्हें पता है क्यूं four आएगा और since क्यूं नहीं आएगा पताने की कोई जरुरूरत नहीं है और fifteen minutes हो गया भई ठीक है exercise देखें इसकी मिटा दूएं यह आगा इसके उपर एक motivational video बनाऊंगा मैं जरा यह इन वीडियो से free हो जाऊंगा तो एक motivational video इसके उपर बनाऊंगा जिसमें मैं तफसील से जरा बात करूंगा यह इतना आसान नहीं है जितना आप समझ रहे हैं और काफी बच्चे सोच के आया होंगे बस यह English language course करने के बाद हम तो फटाफट English बोलना सीख जाएंगे बस यही एक बास जहन में होती है हमें English बोल नहीं आजाएं आपको पता ही नहीं है कि इसके फाइदे क्या क्या हैं यह तफसील से बात परूंगा जरा motivational video में अपनी उसमें बताऊंगा कि इसके फाइदे क्या क्या हैं आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि अगर आप यह कर लेते हैं तो आपको किन-किन एरिया में कहां-कहां फाइदे होंगे यह बात आपको समझ आ गई न तो आप दूआ देंगे आप दूआ देंगे कि सर यह हमारे लिए तो पता नहीं कितने मसले हल हो गए हमारे ठीक है? सेंटेंस को देखें आप परिंदे सुबा से चहचहा रहे होंगे परिंदे सुबा से चह चहचहा रहे होंगे परिंदे होते हैं न बर्ड्स खुश्चूरत आवाजे निकालते हैं परिंदों को तो बर्ड्स कहते हैं सुबा मौर्निंग हो गया चहचहा न इसको कहते हैं चिर्प, C-H-I-R-P, चिर्प, ठीक है, नमबर टू पर आ जाएं, फाइफ सेंटेंसे दोंगा बज़ इसके ज्यादा नहीं, एहसन सुबा से सवाल हल कर रहा होगा, एहसन सुबा से सवाल हल कर रहा होगा, यह तो बहुत ही आसान है, एहसन तो एहसन है, सुबा से मौर्निंग सवाल हल करने को क्या कहेंगे, सॉल्फ, ठीक है, उसके बाद, मेरा दोस्ट दस मिनट से दर्वाजे पर दस तक दे रहा होगा, रहा होगा, नमबर थ्री, इसमें क्या है, मेरा दोस्ट, माई फ्रेंड, दस मिनट, टैन मिनट, दर्वाजे को डोर केते हैं, दस तक देने को नौक केते हैं, इसमें कोई ऐसा मुश्किल वर्ड ही नहीं, नमबर फॉर पर आजएं, नमबर फॉर पर हमारे पास है, रियास पांच साल से इनाम हासल नहीं कर रहा होगा, यह है थोड़ा सा मज़दार, रियास पांच साल से इनाम हासल नहीं कर रहा होगा, रियास को तो रियास ही कहेंगे नमें, पांच साल, पाइव यर्स, इनाम को क्या कहेंगे? इनाम को क्या कहते हैं भई बता दूँ प्रेजंट जी प्रेजंट वर्ड का मतलब मौजूद भी होता है और प्रेजंट का मतलब इनाम भी होता है ठीक है और हासिल करने को क्या कहेंगे गेट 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 देखूं और कोई अच्छा वर्ड है इसके लिए तो नहीं कोई खास नहीं है अच्छा और देखें लास्ट सेंटेंस कोई अच्छा सा ले लेते हैं यह है हाँ क्या लड़के दोपेड से आँख मिचोली खेल रहे होंगे यह अच्छा जुम्ला है बई क्या लड़के दोपेड से आँख मिचोली खेल रहे होंगे खेलने को तो क्या कहेंगे पिले आँख मिचोली क्या होता है यह शायद नहीं बच्छों को तो पता भी नहीं हो आँख मिचोली क्या होता है यह भी एक गेम है हाइड एंड सीक जिसमें छुप जाते हैं हाइड एंड सीक पुराने बच्चों को पता हो बड़े बच्चों को hide and seek इसमें छुप जाते हैं आपको ढूंडना होता है बस कहां छुपे हैं तो इसको हम कहते हैं आँख मिचोली इसको इंग्लिश में कहते हैं hide and seek दोपहर को क्या कहते हैं noon ठीक है बई ये आज अल्ला की रहमत से ये निमट चुका सारे टेंसिस हो गए इसका रिविजन टेस्ट जो है वो इंशालला नेक्स वीडियो में मैं आपको देदूँगा अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा description में solution मौझूद है challenging बच्चों का तो पता है वो तो बिल्कुल नहीं देखिएगा तभी तो वो challenging है ठीक है भई अपना ख्याल रखिएगा असिफ रजा को अजादत दीजिए no like no subscribe only share अल्लावाफ़